हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair Pandas के इस फ्री कोर्स में, जहां पर आज हम लोग बात करने वाले हैं Pandas लाइब्रेरीज के बारे में कि किस तरीके से Pandas लाइब्रेरी को हमें इंस्टॉल करना है। ठीक है, बड़ा सिंपल सा तरीका है, क्योंकि सी दिस वन, यदि आपको किसी भी लाइब्रेरी को यूज करना है तो स्टेप वन पे आपको उसको सबसे पहले इंस्टॉल करना पड़ेगा। मैंने आपको लास्ट लेक्चर जब थ्योरेटिकल बताया था, मैंने आपको Pandas के बारे में बताया कि Pandas क्या है, क्यों हमें Pandas लाइब्रेरी को यूज करना है, डेटा एनालिसिस के लिए Pandas की क्या इंपॉर्टेंस है, राइट। लेकिन किसी भी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के लिए सबसे पहली स्टेप पे हमें उस लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना है। तो देखिए, नया कुछ भी नहीं है, इसके पहले भी हमने कई सारी लाइब्रेरी इंस्टॉल की है। तो पहले हम एक बार ये चेक कर लेते हैं। And see there are multiple editor जहां पर हम Pandas को लेकर एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हैं, like we have Jupyter, like we have PyCharm, okay, Anaconda, okay. लेकिन यहां पर मैं आपको जो Pandas लाइब्रेरी का यूज बताऊंगा वो हम PyCharm के साथ देखेंगे, ओके, या Python IDLE जो Python का स्टैंडर्ड IDLE टूल है। तो एक बार हम ये देख लेते हैं पहले कि Python IDLE में कि हमारे पास Pandas लाइब्रेरी अवेलेबल है या नहीं है। तो सी दिस वन, यदि मैं यहाँ पर सिंपली अभी लिखता हूँ import pandas as pd suppose, है ना, if I run this, तो ऑब्वियसली बात I will get a message no module named pandas, क्योंकि अभी Pandas लाइब्रेरी हमारे सिस्टम पे इंस्टॉल ही रही है। तो स्टेप वन पे मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे इस Pandas को इंस्टॉल करना है। तो आई होप आपको पता है, लेकिन फिर भी एक बार बताना मेरा काम है कि PIP कमांड हमेशा हम यूज करते हैं जब भी हमें किसी भी लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना होता है। ठीक है, this is the command which is used to install Python packages. Library means we are talking about packages, right. तो PIP के साथ, अच्छा कंपलसरी हमने पहले भी कई बार बात की है कि अगर आप PIP कमांड को यूज कर रहे हैं then only use this command with internet connection, active internet connection. तो यहां पर हमने क्या लिखा, simply we have to write PIP install pandas, ठीक है, and then press enter button. तो it takes hardly a minute to install pandas library. Just wait till it is not install. और एक बार जब ये इंस्टॉल हो जाएगा then we'll check it in PyCharm also, और हम इसको अपने Python IDLE पे भी चेक कर लेंगे कि Pandas प्रॉपरली हमारे सिस्टम पे वर्क कर रहा है कि नहीं। See this one, you will get this message successfully install pandas 2.0.1. This is the version of pandas library. Okay, once pandas is installed, तो अब मैं यहाँ पर फिर से Python IDLE पे जाते हैं हम लोग, एंड अब मैंने यहाँ पर फिर से लिखा import pandas as pd, and see this one, there is no error message now. कि अगर कोई एरर मैसेज नहीं है इसका मतलब है Pandas लाइब्रेरी हमारी मशीन पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। Okay, then I will check it in PyCharm also. हम PyCharm में एक एप्लीकेशन बनाते हैं, ठीक है, कि यहां पर हमने सपोज एक सिंपल सी एप्लीकेशन क्रिएट कर ली, न्यू टेस्ट pandas 3 के नाम से suppose, right. In here I am just import import pandas as PD. बाकी के अभी हम सीरीज डेटा फ्रेम की बात करेंगे, सीरीज की बात करेंगे, पैनल की बात करेंगे, लेकिन स्टेप वन पे हमें केवल ये देखना है कि बस pandas प्रॉपरली हमारी मशीन पे इंस्टॉल हो चुका है। And see this one, if I run this there is no error. इसका मतलब है कि pandas लाइब्रेरी का इंस्टॉलेशन प्रॉपरली पाईचार्म के लिए भी हो चुका है और Python आईडीएलई के लिए भी हमने इसको इंस्टॉल किया हुआ है, राइट। इन केस यदि कभी ऐसा इशू आता है कि आपका पाईचार्म पे तो सॉरी आपका Python आईडीएलई पे तो pandas लाइब्रेरी सक्सेसफुली वर्क कर रहे हैं, लेकिन when you import this in pandas library in PyCharm so it shows an error. तो यहाँ पर आप समझिएगा इस केस में, जैसे फॉर एग्जांपल यदि मैं यहाँ पर no doubt there is no library called pandas one, okay, but इस केस में आपको इस तरीके से एक रेड लाइन मिलेगी, और अगर ये रेड लाइन मिलती है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो इसमें नहीं आ रहा है अभी, क्योंकि this pandas one is not a name of the library. यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंस्टॉल, तो just click on install here, in जो आपका पाईचार्म है वो ऑटोमेटिकली pandas को इंस्टॉल कर लेगा, right. But here right now I am not getting any message because pandas is successfully installed in my machine. But in case अगर ऐसा कोई इशू आता है तो इधर you can write us कि सर ये प्रॉब्लम आ रही है, ओके, और यदि pandas इंस्टॉल हो चुका है then it is well and good. तो फिर से एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं, सिंपली आपको क्या करना है, कमांड प्रॉम्प्ट में जाना है और कमांड प्रॉम्प्ट में जाके here you have to write a command. यदि आप रूट पे टाइप कर दें pip install pandas and see this one, अभी जो मैसेज मिलेगा रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड, क्योंकि अभी एक मिनट पहले ही मैंने आपके सामने ही pandas को इंस्टॉल किया, तो it is already installed in my machine, right. और जब ये इंस्टॉल हो गया है तो एक बार इसको आप चेक कर सकते हैं Python आईडीएलई में जाके। Simply you have to write import pandas as pd, या सिंपल आप इंपोर्ट pandas भी लिखेंगे तो भी चलेगा। Okay, so this is pandas installation, क्योंकि आप देखिए इसके आगे के जितने भी टास्क अभी हम पढ़ने वाले हैं, चाहे वो थ्योरेटिकल हो चाहे वो प्रैक्टिकल हो, स्टेप वन पे हमें सबसे पहले pandas को इंस्टॉल करना है, pandas लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बोला है कि this are the third party libraries, it is not installed in your Python. जब आपने Python का इंस्टॉलेशन किया था तो लाइक मैटप्लॉट लाइब्रेरी या pandas है, this all are the third party library, third party library, so you have to install it, okay, and then after हम pandas की एप्लीकेशन को डिजाइन करना शुरू करेंगे, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में pandas की एप्लीकेशन के साथ, जहां पर हम बात करेंगे सीरीज के बारे में, डेटा फ्रेम के बारे में, पैनल के बारे में, और भी बहुत सारी बातें करेंगे pandas के बारे में। लेकिन स्टेप वन पे सबसे पहले आप pandas को इंस्टॉल करिए, उसके बाद हम आगे के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं। तो I hope छोटा सा लेकिन इंपॉर्टेंट लेक्चर आपको समझ में आया होगा, और यदि आपको समझ में आया है तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर करिए और बने रहिए इस फ्री कोर्स में।
जहां पर हम अभी बहुत इंपॉर्टेंटली Pandas के बारे में बात करने वाले हैं। और जैसा मैंने आपको अभी बताया कि Pandas and Matplot library, these are the two most important libraries for machine learning applications. हालांकि बहुत सारी आगे भी आएंगी, but right now you have to focus on Pandas, क्योंकि जब हम डेटा एनालिसिस की बात करेंगे तो वहां पर Pandas सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.